हेलो गाइज वेलकम बेक तो मैं चैनल इजी मेक कॉंसेट्ट सो माइसा सुधिप थाधरा हमें एक और नए वीडियो के साथ आ चुके हैं जो जीट्यू के रिगार्डिंग है तो जीट्यू का आपको पता है कि रजिस्ट्रेशन जो है अभी उन्होंने चालू किया था फॉर ऑनलाइन और ऑफलाइन बोथ एक्जाम्स सो यहां पर लिखा 28 के स्टुडंट्स ऑप्ट फर जीट्यू ऑनलाइन एक्जाम्स जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यह आज का ही न्यूस पेपर क्लिप है जो 25 जुलाई लिखा हुआ है यहां पर टाइमस ऑफ इ और बेल आइकन दबा दीजिए ताक कि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन्स और अपडेट्स मिलते रहें तो चलिए ज्यादा समय ना लेते होगे वीडियो को सुरू करते हैं अमदा बाद से यह बहुत बड़ी न्यूस आ रही है आफ्टर गिविंग त्री ऑप्शन तो स पर टेकिंग दा समर 2020 एक्जामिनेशन 2020 को जांद जीट्यू है यूनिवर्सिटी रिसीवड रिस्पोंसेश फ्रम 28 थाउजंड फूर ओंलाइन एक्जाम एंसी क्यू बेस्ट एक्जाम ओके तो यहां पर जैसा की लिखा गया था उपर हेड्लाइन में यहां पर वही लिख किया है क्योंकि अभी कोविट की सिचुएशन काफी जादा कराब चल रही है और उसके हिसाब से लोग ऑनलाइन एक्जाम ही प्रेफेर कर रहे हैं दा वेरसिटी हैज अलसो एक्टेंड देडलाइन ओफ चूजिग ऑप्शन फॉर 24 25 जूलाइज जैसे कि आपको पता है कि वेरसिटी लोगों ने उन्होंने क्या किया जुलाइज 25 तक कर दिया है एक्जाम सिलेक्शन का वप्शन फॉर स्टुडेंट्स इन फाइनल सेमिस्टर अंडर्ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट एंड डिप्लोमा कोर्स इस अर्लियर देडलाइन वस 23 तो पहले आप आपको 23 तक ही भरना था लेकिन उन्होंने डेडलाइन एक्सेंट कर दिया है और आप 25 टेट तक आप एक्जाम कर सकते हैं एक्जाम कंड़क्ट मतलब एक्जाम के लिए ऑप तक कर सकते हैं स्टुडेंट है और उसमें हर एक डिटेल इंफोर्मिशन दिया गया था तो आपको पता ही होगा के 28 जुलाइ को जो है आपको प्री ट्रायल टेस्ट क्लियल करना होगा उसके बाद ही आप एक्जाम दे पाएंगे तो यह एक्जाम आप किसी भी डिवाई से दे सकते हैं ल बहुत बड़ा क्राइटरा यह है कि 512 के बीपेस रिकमेंडेड नेट स्पीड उनको चाहिए वह भी कंटीनिवसली कॉंसिस्टें लिखा है मतलब थोड़ा अपडाउन हो तो चलेगा लेकिन 512 के बीपेस आपको मिनिमम स्पीड आती रहनी चाहिए कंटीनिवसली ओके सो इसमें कहा गया कि अगर आप इतना स्पीड नहीं आ रहा है आपके होम लोकेशन पर यह कहीं पर तो आप कोई भी जीटू रिलेटेड जो इसका आप हैल्प ले सकते हैं और उस वहां पर जाके आप लोग एक्जाम दे सकते हैं वेबकेम सा रिकवर्ड फोर स्टुडेंट अग्जाम उजिंग लेप्टोप्स और डेक्स्टॉप फ्रंट फेसिंग कैमेरा और नीड़ेड फोर दोज वहां टेकिंग दियर एक्जाम आपके लिए जरूरी है और वेबकेम आपके लिए जरूरी है अगर आप लेप्टोप या पीसी में से दे रहे हों और अगर आप टेबलेट या मुबाल में से दे रहे हो एक्जाम तो आपको फ्रंट फेसिंग कैमेरा ज़रूरी है ओके सो अधर एक्जाम उप्सटॉट पैन पेपर एक्जाम टूबी हैल्ड ऑन ऑगस्ट 17 और स्पेशल एक्जाम टूबी कंड़क्टेड इन सप्टेंबर सो आपको पता पैटन है और इसके लिए आपको काफी ज्यादा डीप स्टडी की ज़रूरत है और उसके लिए और उसमें पास होते हैं तो ही आपको एक्जाम ओनलाइन देने का मौका दिया जाएगा तो थेंक्यू सो मच गाइस पर वाचिंग इस वीडियो और अगर आप में चैनल पे न कुमाश गाइस